कि डिप्रेशन का उप्चार बिना दवाई का करो ऐसे काफे कॉल्स हमारे पास में आते रहते हैं उनको दवाई नहीं चाहिए तो उसका इलाज हम देखेंगे कि डिप्रेशन क्यूर विदाउट मेडिसिन्स तो आईए आपका स्वाज़त है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़ेकर में वनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा व्यस्तनमुक्ति इतग्यों महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूँ डिप्रेशन ऐसी भीमारी है कि आम जन्ता में पॉपिलेशन में आबादी में करीपरी दस से पंदरा टका लोगों को डिप्रेशन है यह आता गयाते रहता है किसका मूड डिप्रेश है किसको डिप्रेशन कंतिन्योसली है और ट्रेशर ऋपर गाते रहता ह misin आम तरपे कोई भी टेंशन दिमाञ में आया है और बातावर में कोई स्ट्रेस आ गया वातावर में कोई चिंता है या अतित के बारे में कोई फिकर या कुछ तभी हुआ है कुछ बुरा हुआ है अतित के बारे में अच्छा ने हुआ है तो उसके बारे में तो depression आएंगा mostly अतित के बारे में कुछ हो उसके बारे में सोचो या फिर anxiety आती है future के बारे में भविश्य के बारे में कुछ सोचते है चिंता करते तो anxiety आती है डिप्रेशन लोगों को काफी आते रहता है और डिप्रेशन में मूड एकदम ऐसा लो रहना दुखी रहना नर्वसनेस, उदा सिंता कुछ काम में इच्छा नहीं होना भूख नहीं लगना सेक्स में समस्या होती है सेक्स नहीं कर पाते हैं नीन बराबर नहीं होती एक तो नीन जल्दी लगती नहीं है या सुबह जल्दी नीन खुल जाती है और फिर कभी-कभी खुदकुशी के विचार आते हैं आत्मत्या के विचार आ जाते हैं कभी व्यक्ति खुद कुशिक करने की कोशिच भी करते रहता है और और मूर्श जो है वह हरगं डाउन डाउन ही रहता है और कुछ लोगों जो भूँगा हमारे तरब ऐसा रहता है कहना कि नहीं हमको बिना दवाई का इलाज को अब बिना दवाई के लाज इसमें कुछ पॉइंट से बड़े-बड़े वैसे तो बहुत बड़ी लिस्ट है मैं उसमें से कुछ बड़े पॉइंट्स आपको बताऊंगा एक तो है डिप्रेशन में मैं बुलता हूँ कि अपने आपको बीजी रखो अकेला बैटा जो है न वो empty mind is a devil's workshop ऐसा बोला जाता है खाली दिमाग जो है वो भूत का घर होता है ऐसा बोला जाता है तो हमेशा बीजी रखो खुद को और बहुत सारा बहार से मतलब डिमांडिंग ऐसा कोई जवाब है बहार दिमांड पूरी करने पड़ती है तो चोटे मोटे डिप्रेशन आएंगे भी नहीं नंबर दो ऐसा काम करो लोगों के लिए कि जहां से आपको कुछ मिलने वाला है नहीं आपके घंटा दो घंटे तीन घंटे रोज का ऐसे होंगी कि जो आपको खाली है और जब खाली बाइट है तो उसमें टीवी देखना या मोबाइल पे खिलना या वाटसाप या फेस्बूक इसके बदले ऐसा कुछ तभी काम करो कि जो दूसरों के हम काम में आएंगे और दूसरों को उसका फायदा होंगा बिना मेरे फायदे का तो डू संथिंग फर अदर्स के नाट पे यू बैक ऐधर इन काइन और कैश ऐसा लोगों के लिए कुछ तभी करो कि जो लोग आपको कैश में या प्यार में वापस नहीं कुछ भी कर सकते ऐसे लोगों के लिए काम करो तो जो गीवर अटिट्यूड बहुत काम में आता है फिर हम बोलते हैं कि आपको जीलस ही है क्या मतलब द्वेश है मत्सर है किसके बारे में तो वो देखो और दिमाग में बहुत ऐसी खुनस है कि जो मतलब जो है तो उसके लिए भी मतलब विचार चालो रहते हैं खुनस है बदला निकालोंगा देख लोंगा तो उसके उसमें से भी डिप्रेशन आते रहता है फिर लोगों के उपर प्यार नहीं करना प्यार नहीं करना लोगों के एक तो खुद के उपर भी प्यार नहीं कर दिमाग कम जलते रहता है, मेरे कुछ भी मैंने हाथ में काम लिया तो बहुत ही मतलब असबलता ही मिलती रहती है। ऐसे काफी अपने खुट के बारे में विचार आते रहती और खुट के उपर हम प्यार नहीं करते तो उसे डिप्रेशन आते रहता है, तो खुद की उपर प्यार करना चलो करो फिर कुछ लोग ब्लेम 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 करते रहे तर उससे डिप्रेस हो जाते है तो ब्लेम करने में मज़ा नहीं है ब्लेम करने में आता है कि लोगों के हाथ में मेरी जिन्दगी है मेरी जिन्दगी का driver मैं हूँ, मैं मेरे जिन्दगी चलाऊंगा और जो भी कुछ हो रहा है जो भी कुछ हुआ है जो भी कुछ होने वाला है उसके लिए मैं जिम्बेंदार हूँ वहाँ से हम operate करने के लिए लोगों को बोलते है, वहाँ से अपना जिवन जिव तो ब्लेम करना नहीं चाहिए, फिर नेक्स जो है कि लोगों को माफ कर दो, एक तो अपने आपको माफ करो, अपने आपको, कुछ भी गलती आतित में हुई, अपने आपको माफ करो, ठीक है जो भी मैंने किया हो गलत किया है, चलो आप इसे नहीं करूँगा, नमबर एक, आप तो यह जो है, माफ, माफी नमा, तो वो बहुत जरूरी है, और वो यहीं करते हैं, तो उसे बहुत फाइदा डिप्रेशन में होते रहता है, फिर अपने आपको शाबा सिदेना, अपने आपने जो भी कुछ अच्छे काम किये है, उसकी नोन लेना, उसका स्टॉक लेना, कि मैंने कौन से अच्छे काम किये है, कौन से अच्छे काम मैं कर सकता हूँ, कहां कहां मुझे सफलता मिली है, उसके एक रिलिस बनाओ, अपने आपका, अपने आपकी जो सफलता है उसकी, और अपने आपका अकम्प्लिश्मेंट क्या है, मैंने क्या साथ दिखिया है, क्या-क पोग कॉंदो या मुझे मुझे मालब कहा कहा सफलता मीली है कहा का सक्रास मिला नर्वी पूरा लिखना अपने आपको शाबहसी दना उसके लिए तो आपको अच्छा लगता है त की इस्के आलावा गाने सुनना बहुत अच्छे गाने जो है जो excitement चाने सुनना नंबर दो exercise exercise करने देप्रेशन में फायदा हो दाए नेक्स्ट meditation meditation आप करते हैं और उसके साथ साथ आप self-hypnosis करते और self-hypnosis करके अपने आँखों के सामने विजोलाईज करके अच्छे-च्छे लाना जिसमें आप बहुत confident है बहुत उस्सा बड़ा हुआ है लोगों के साथ में कुछ भी बात्चीत में कर सकता हूं लोगों को मिल जू लरहा हूं बहुत मज़ा रहा है डान्स मतलब अच्छ है बहुत ऐसे विजुलाइज करना सीन की आप तो को अच्छा लगता है तो वह मन में आता है वो लोगों को बोल देना चाहिए मन में रखना नहीं है क्योंकि जब आप किसी की बारे में कुछ मन में रखते हो और बोल देते नहीं है तो उससे बहुत नुकसान होता है अपने आपको और relationship में भी बहुत दरी आ जाती है तो ऐसे काभी सारे जो points है कि जो हम counseling में cover करते हैं हम coaching करते हैं हमारे यह depression के लिए कोई आता है बलता मुझे दवा नहीं होना था मुसको counseling करते हैं उसको coaching देते हैं और negative विचारों को कैसे दूर करना positive विचार कैसे डालना self-hypnosis से negative विचार निकालना subconscious mind के क्योंकि यह विचार के वो पूरे subconscious mind में है तो subconscious mind में ही nervousness subconscious mind में ही उदा सिंता sadness वो जो आता है तो वो कैसे निकालना वो हम उसको coaching में counseling में वो करते हैं काम पड़ा तो family को साथ में बुलाते हैं हमारे यहां फिर आके लोग रुखते हैं 6-7 दिन का यहां मुकाम करते हैं और फिर उनको हम उसमें coaching counseling सम्मोहन इस तरह से बिना दबाई का daily करते हैं जब दबाई बंद करते हैं लोग तो बनेदे दो ऊंदे दो तीस दिन तकलिफ होती है हम बोलते हैं थीक हैं तiliन तो प्रॉबलेम नहीं है जो चैलू dua है और उसको दो तीन दन तकलिफ होंगी और वहां से फिर depression में उसको रहात मिलती हैं तो आप यहां आ सकते हैं हमारे हैं दो हस्पिटल है जहां मतलब वहां रिलेटिव के साथ में रिलेटिव के अलावा शिसारों के साथ में पिरते हैं उनका इलाश करते हैं हमारा जो मक्सद है वो है सबके लिए मांसिक स्वास्ति और वेसनमुक्त भारत आप ये वीडियो अच्छा लगा तो जरू लोगों को शेर करो ताकि जो मिशन है उसमें आपका भी आपकी भी पार्टनेशिप हमारे साथ में हो जाएगी हमारे जो मिशन है वो में फ्रिसद हो रहा था हूँ सबक दो को तो करें है